Hello everyone, welcome back to As Neet. तो आज के वीडियो में अपन डिस्कस करेंगे NEET all India quota round 3 के रिजल्ट के बारे में, जो कि रिजल्ट डिक्लेयर हो गया है। तो इस वीडियो के अंदर अपन कट ऑफ के बारे में बात करेंगे केटेगरी वाइज, और बात करेंगे कि राउंड 4 में क्या पॉसिबिलिटी रहेगी, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बच्चों के लिए प्रॉब्लम हो चुकी है थर्ड राउंड के अंदर, क्योंकि इसकी कट ऑफ जो है बहुत ज़्यादा हाई गई है। और फॉर्चुनेटली मैंने कल ही आपके लिए वीडियो बता-, बना के आपको इन्फॉर्मेशन बताई थी कि कितनी ज़्यादा कट ऑफ रह सकती है और क्या-क्या चांसेस हैं, तो वही कट ऑफ रही है जो हमने बताई थी आपको। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उस वीडियो का लिंक डाल दूंगा। हालांकि बहुत ही कम बच्चों ने उसको, उसके ऊपर रिस्पॉन्स दिया है, बट अगर जिन्होंने नहीं देखा तो आप देख लेना, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा। उसके बाद आप कंपैरिजन कर लेना कि मैंने कितनी स्कोर आपको बताया था। हाँ, कुछ दिन पहले मैंने कुछ और इन्फॉर्मेशन बताई थी, बट सिचुएशन के अकॉर्डिंग, क्योंकि बहुत सारी सीटें ब्लॉक हो चुकी हैं, काफ़ी सारे बच्चों ने एक की जगह पे दो-दो सीटें लेके रखी हुई हैं, तो उसकी वजह से ये सारी चीज़ें हुई है। तो कल की वीडियो में मैंने सारी चीज़ें आपको एक्सप्लेन करके बताई है कि क्या रीज़न है कि कट ऑफ ज़्यादा रहने का और क्या कारण हो सकता है इसका, राउंड 4 में क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है उसके बारे में। तो मैंने सारी चीज़ें उस वीडियो में क्लियर किया है, तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा, वहां से देख लेना। और आज की वीडियो में मैं केटेगरी वाइज आपको रैंक, ऑल इंडिया रैंक कितनी पे मिला है, कितना स्कोर रहा है और कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ है उस रैंक के ऊपर, उसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा। तो अभी तक आपने वीडियो देखना स्टार्ट कर दिया है तो आप ज-, ऑब्वियसली सी आप उस, उसमें इंटरेस्टेड हो रिजल्ट जानने में तो लाइक कर देना अभी से, और नए हो चैनल पे तो सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि इसी तरीके की अपडेट हमने आपको पूरी काउंसलिंग के थ्रू दी है और आगे भी इसी तरीके से अवेलेबल करवाते रहेंगे एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट, जो कि मैंने आपसे, आपसे स्टार्टिंग में प्रॉमिस किया था कि सारी चीज़ें आपको फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर अवेलेबल होगी, जिस जिस तरीके से मैं आपकी हेल्प कर पाऊंगा उस तरीके से। तो बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है सारी चीज़ें कलेक्ट करने में, आपको बताने में, तो एक सब्सक्राइब जरूर करना। इसमें आपका तो कुछ नहीं जाता, लेकिन हमारा कॉन्फिडेंस ज़रूर इंक्रीज होता है, बूस्ट होता है, क्योंकि यही हमारा एक कॉन्फिडेंस बूस्ट करने का तरीका है, लाइक और सब्सक्राइब तो ज़रूर करना। और जितने प्लेटफॉर्म आप यूज़ करते हो वहाँ पर इसको शेयर ज़रूर करना, और अगर आप फेसबुक यूज़ करते हो तो वहाँ पर भी शेयर कर सकते हो, क्योंकि वहाँ पर भी सेम इसी नाम से, As Neet के नाम से आपको चैनल मिल जाएगा, तो वहाँ से आप उसको देख के वहाँ पर भी शेयर कर सकते हो। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, लेकिन उससे पहले लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। फोर्थ राउंड के बारे में भी अपन डिस्कस करेंगे कि वहाँ पर क्या चांसेस हो सकते हैं। तो चलो पहले डिस्कस कर लेते हैं कट ऑफ के बारे में। तो यहाँ पर बात करेंगे, इस तरफ रहेगी कैटेगरी, फिर ऑल इंडिया रैंक, फिर मार्क्स और फिर अलॉटेड कॉलेज, कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ है उसके बारे में अपन बात कर रहे होंगे इस वीडियो में। तो चलो वन बाय वन, सबसे पहले जनरल कैटेगरी की बात करें तो 22,663, तो मैंने कल भी आपको इस लगभग इसी तरीके की कट ऑफ बताई थी और 611 मार्क्स शायद मैंने यही बताया होगा, मुझे ठीक से याद तो नहीं है, बट इसी के समथिंग मैंने प्लस माइनस वन मार्क्स बताया था, तो उसके अकॉर्डिंग डेफिनेटली यही कट ऑफ रही है। तो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज नागालैंड का यहाँ पर अलॉट हुआ है फर्स्ट जो यूआर कैटेगरी है उसके लिए। सेकंड बात करें जनरल कैटेगरी के, जो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी है उसमें चौबीस हज़ार छः सौ उनसठ और 607 नंबर की कट ऑफ के ऊपर गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जो चुराचांदपुर का है वो अलॉट हो गया है। तो इस तरीके से ये दोनों कैटेगरीज के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन पता लगी। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट आता है ओबीसी। तो ओबीसी की कट ऑफ जनरल कैटेगरी के ऑलमोस्ट सेम ही रहती है। मेरे हर दूसरे या तीसरे वीडियो में ये बात आपको सुनने को मिल ही जाती है कि ओबीसी और जनरल कैटेगरी की कट ऑफ लगभग सेम ही रहती है। तो आज फिर मैंने ये बात बोली है। तो ओबीसी कैटेगरी में बाईस हज़ार सात सौ चौरासी और छह सौ ग्यारह मार्क्स के ऊपर गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज नागालैंड का अलॉट हुआ है। तो आपको थोड़ी देर पहले पता होगा कि जनरल कैटेगरी में भी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज नागालैंड का ही अलॉट हुआ था, इसी स्कोर पे, बस रैंक का थोड़ा डिफरेंस था। एससी कैटेगरी की बात करें तो एक लाख तेईस हज़ार दो सौ पंद्रह और चार सौ छियासी मार्क्स के ऊपर गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज विरोधी नगर का जो कि अलॉट हो गया है। तो इस तरीके से एसटी कैटेगरी की बात करें तो एक लाख उनसठ हज़ार एक सौ छत्तीस और चार सौ तिरपन मार्क्स के ऊपर गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज करूर का है वो अलॉट हो गया है। तो ये रही थी कट ऑफ इस तरीके से ऑल इंडिया कोटे राउंड थ्री की। और अभी जो है आयुष कोर्सेज की उसकी भी फर्स्ट राउंड का रिजल्ट आ गया है, तो उसका भी मैं वीडियो बना के आपको अपडेट दे दूंगा कि किस कैटेगरी की कितनी कट ऑफ रही है। बाकी टॉप इंस्टीट्यूट है जहां पर जैसे कि बी एच यू हुआ, एन आई ए हुआ, उनकी भी कट ऑफ मैं आपके साथ शेयर जरूर करूंगा। तो जो बच्चे इंटरेस्टेड है आयुष कोर्सेज के लिए तो वो, वो उस वीडियो को जरूर देखना जब भी मैं इसको अपलोड करूं। इसके साथ साथ आपको राउंड 4 के बारे में भी, क्योंकि मैंने कल के राउंड में यानी कि कल के वीडियो में आपको सारी इन्फॉर्मेशन ये बताई थी कि क्यों ये कट ऑफ इतनी हाई रही है राउंड 2 के राउंड 3 के कंपैरिजन में, क्योंकि ज़्यादा कट ऑफ का डिफरेंस है नहीं, ओनली एक मार्क्स का डिफरेंस है, जो कि फर्स्ट राउंड की कट ऑफ छः सौ बारह, सॉरी सेकंड राउंड की कट ऑफ 612 थी, तो थर्ड राउंड की कट ऑफ 611 है। क्योंकि वो जिन भी स्टूडेंट ने राउंड 2 के अंदर काउंसलिंग करवाई थी उन सभी ने राउंड 3 में भी काउंसलिंग करवाई है, क्योंकि उन्होंने सीट होल्ड करके रखी है, क्योंकि उन्होंने एक रूल जो है एमसीसी ने जब नए रूल्स के लिए वीडियो बनाया था, यानी कि मैंने भी आपको बन-, वीडियो बना के अपडेट किया था जब नोटिस आया था एमसीसी का नए रूल्स के लिए रिगार्डिंग, तब उसमें ये लिखा हुआ था कि जब स्टेट कोटे का सेकंड राउंड यानी कि जब सेकंड राउंड का रिजल्ट जब आपके पास होगा तो आप जो सीट आपने चूज करी हुई है या फिर ज्वाइन करी हुई है उसको रिजाइन आप जब तक नेक्स्ट राउंड का रिजल्ट नहीं आ जाता उसके 2 दिन बाद तक उसको रिजाइन कर सकते हो। यानी कि थर्ड राउंड का रिजल्ट आज डिक्लेयर हो गया है तो आज के 2 दिन बाद तक आप जो है जो सीट आपको राउंड 2 के अंदर अलॉट हुई थी उसको आप छोड़ सकते हो। तो काफ़ी सारे बच्चों ने क्योंकि राउंड 2 के अंदर उनको सीट मिली तो बहुत से बच्चे उससे सेटिस्फाई नहीं थे, तो उन्होंने ये सोच के कि उनको कोई बेटर कॉलेज अलॉट हो जाएगा राउंड 3 के अंदर, क्योंकि जब राउंड 2 के अंदर उनको कॉलेज अलॉट हो गया तो राउंड 3 में तो हो ही जाएगा, तो वो बेटर कॉलेज के लिए नेक्स्ट राउंड के लिए पार्टिसिपेट कर दिया था उन्होंने अपग्रेडेशन का ऑप्शन डाल के। तो इस वजह से जिन्होंने सेकेंड राउंड में काउंसलिंग करवाई थी, पार्टिसिपेट थे, उतने ही बच्चे राउंड थ्री में भी पार्टिसिपेट हुए हैं। तो उन्होंने दो जगह की सीटें होल्ड करके रखी हुई हैं। एक तो या तो उनको स्टेट कोटे से सीट अलॉट हो गई थी वो, दूसरी अभी उनको ये अलॉट हो गया है ये कॉलेज थर्ड राउंड के अंदर ऑल इंडिया कोटे से। तो वो जा तो कहीं एक ही जगह पे जा सकते हैं, या तो ऑल इंडिया कोटे वाली सीट या तो स्टेट कोटे वाली सीट। तो बट उन्होंने सीट ब्लॉक तो दो कर रखी है ना, जाएंगे एक ही जगह पे बट दो सीट ब्लॉक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि राउंड 4 के अंदर, जिसको स्ट्रे वैकेंसी राउंड बोलते हैं, उसमें बहुत सारी सीटें वैकेंट होके आएंगी कि जितने बच्चों ने सीटें ज्वाइन की हुई है राउंड 2 की, वो उसको एग्जिट करेंगे। एग्जिट करेंगे तो वो सीटें कहाँ जाएंगी, राउंड 4 के अंदर, यानी कि स्ट्रे वैकेंसी राउंड के अंदर। तो वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा चांसेज हैं कि कट ऑफ जो है डाउन रहे। तो राउंड 4 की कट ऑफ एज कंपेयर 4 से 5 नंबर का डाउन आपको देखने को मिलेगा। वो कितना होगा वो सिनेरियो मैं आपको डेफिनेटली वीडियो बना के अपडेट करूंगा। तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करके रख लेना, बेल आइकन को जरूर प्रेस करके रखना, जिससे कि आपको जैसे ही वीडियो अपलोड हो आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाए। तो ये था रीज़न कि राउंड 3 की कट ऑफ इतनी ज़्यादा हाई क्यों रही है, क्योंकि सेम उन्हीं बच्चों ने राउंड 3 के अंदर भी पार्टिसिपेट किया है जिन्होंने राउंड 2 के अंदर किया, क्योंकि वो एकदम फ्री थे कि राउंड 3 में पार्टिसिपेट करने के लिए, क्योंकि उनको कोई डर था नहीं कि अगर उनको कोई बेटर कॉलेज नहीं मिलेगा ऑल इंडिया कोटे से तो वो अपना स्टेट कोटे की जो सीट अलॉट हुई है उसी को लेके रख लेंगे, उस पर ज्वाइन कर लेंगे। बट काफ़ी सारे बच्चे ऐसे भी हैं जिनको स्टेट में अच्छा कॉलेज नहीं मिला, जैसे कि यूपी हुआ, राजस्थान हुआ, इन जगह पर बहुत ज़्यादा हाई कट ऑफ रहती है। तो हिमाचल हुआ तो यहाँ की कट ऑफ हाई रहती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इन्होंने ऑल इंडिया कोटे से स्टेट, स्टेट के अलावा ऑल इंडिया कोटे से कॉलेज लेना प्रीफर करते हैं। मेनली अच्छे कॉलेजेस यहाँ पर होते हैं, जिनको मिल गया अच्छा कॉलेज वेल एंड गुड, जिनको नहीं मिला उन्होंने पार्टिसिपेट किया है नेक्स्ट राउंड में। तो ये था मेन रीजन कि राउंड 3 की इतनी ज़्यादा हाई कट ऑफ रहने का रीजन, और कट ऑफ हाई रहती ही है और ये कोई नई बात थी नहीं। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कर देना, और अगर आप अपना कुछ कमेंट बताना चाहते हो कितना आपका स्कोर है, रैंक है, कौन सी कास्ट कैटेगरी है और उसके साथ साथ कौन से स्टेट से आप हो, तो कमेंट करके बताएंगे तो हम आपको कुछ सजेस्ट कर पाएंगे, जैसे कि बहुत से बच्चे करते भी हैं। और बाकी मैं आपको बताऊंगा जो बच्चे हैं जिनका स्कोर कम है, जो प्राइवेट कॉलेजेस को अफोर्ड कर सकते हैं, उनके लिए मैं एक और वीडियो लेके आऊँगा जिसमें कि प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस जिनकी फीस कम है तो उनके बारे में मैं डिस्कस करूंगा। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।